जय हिंद एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब खुश होंगे और एक खुशहाल मॉर्निंग में मैं आपके लिए लेके आया हूं कुछ बेहतरीन इंफॉर्मेशन। और आज से अपना कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है और इस कोर्स में क्या हम पढ़ने वाले हैं, कब ये कोर्स हमारा स्टार्ट से एंड तक जाएगा और इस कोर्स का मेन फीचर क्या रहेगा और क्या ये कोर्स आपके एग्जाम के लिए सफिशिएंट रहेगा, तो इन सब बातों की जानकारी लेने के लिए जुड़िए हमारे साथ इस सेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बार इस कोर्स के बारे में थोड़ा सा आइडिया मैं आपको दे दूं। इस कोर्स का जो कंटेंट रहेगा वो आपका Hindi और इंग्लिश दोनों मीडियम में रहेगा। Hindi और इंग्लिश में आपको पढ़ाया जाएगा, क्योंकि आप में से काफी सारे स्टूडेंट हो सकता है English Medium हो, लेकिन हमारे लिए हर वो एस्पिरेंट जरूरी है जो हमसे जुड़ा है और कामयाबी के राह पर चलना चाहता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं लेवल की, अगर बात की जाए तो यहां लेवल आपका वेरी करेगा क्लास नाइन्थ से, जो आपने साइंस पढ़ा है नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक ये वेरी करेगा। कई चैप्टर ऐसे होंगे जो काफी आसान है, कई चैप्टर ऐसे होंगे जिनको समझने में आपको थोड़ा एफर्ट करना पड़ सकता है, लेकिन आपका बेस बनाते हुए अगर आपको क्लास एट तक का क्लास एट तक का सिलेबस याद है, क्लास एट तक की इंफॉर्मेशन आपके पास है, तो उससे आगे की जिम्मेदारी मेरी है। उससे आगे आपको कहां तक लेके जाना वो जिम्मेदारी मेरी है। टिल एग्जामिनेशन मैं आपके साथ हूं। उसके बाद मैं आपसे बात करूं कि सारा जो आपका सिलेबस रहेगा ये एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा, यानी कि जो आपका सिलेबस पैटर्न दिया गया है वो स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाएगा। तो एक बार नजर डाल लेते कि क्या दिया गया है, नजर डाल लेते कि सिलेबस में क्या क्या है। देखिए सर, सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, सबसे पहले है कि बेसिक ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। इसका मतलब पहला जो चैप्टर आपका रहेगा वो रहेगा हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स। पहला चैप्टर आपका रहेगा हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स। यहां से आपके सिलेबस की शुरुआत होगी। उसके बाद सेकंड पार्ट में आपके पास हो जाएगा मोशन, आपका फोर्स, ये बेसिक आइडिया आपके पास हो जाएगा। और यहां मोशन आप लेके चलेंगे वन डी में, यानी कि straight line motion. Second chapter आपका ये रहेगा बेसिक आइडिया ऑफ फोर्स और मोशन के बारे में। यहाँ पे जैसे फोर्स में यहाँ पे मैं चर्चा करूंगा किसकी, फ्रिक्शन की यहाँ मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। थर्ड पार्ट जो आपको दिया गया है वो दिया गया है लॉज ऑफ मोशन। यहां पे आप देखोगे लॉज ऑफ मोशन, Hindi में मैं इनको बताते हुए चलता हूं। पहला आपका जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा उष्मा व उष्मा गतिकी, उष्मा व उष्मा गतिकी। सर इस चैप्टर में आप क्या क्या पढ़ाएंगे हम? तो सबसे पहले दो टाइप की उष्मा, जैसे आपके लेटेंट हीट, स्पेसिफिक हीट, आपके विशिष्ट उष्मा, गुप्त उष्मा। उसके बाद सर क्या होगा, टेम्परेचर यानी तापमान संबंधी क्वेश्चन। उसके बाद जैसे न्यूटन का शीतलन का नियम, आपका वेन का विस्थापन का नियम, स्टीफन का नियम, या जो भी आपके एग्जाम के लिए जरूरी है, हर एक वो कंसेप्ट आपको दिया जाएगा हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में। दूसरा है आपके पास गति और बल, बेसिक गति व बल। और बल में यहां पे कौन सा बल दिया जाएगा आपको, घर्षण बल आपको दिया जाएगा। आपका घर्षण बल, फ्रिक्शनल फोर्स आपको पढ़ाया जाएगा। उसके बाद है आपके पास गति के नियम, गति के नियम आपके पास। सर न्यूटन के गति के नियम, हाँ न्यूटन के गति के नियम आपके लिए जरूरी है, लेकिन उससे पहले गैलीलियो ने जो लॉज ऑफ इनर्शिया, जड़त्व के नियम दिए थे, हमें शुरुआत वहां से करनी होगी। कई बार क्वेश्चन जड़त्व से आता है, जैसे गाड़ी ने ब्रेक लगाया हम आगे की ओर गिरे, गाड़ी ने अचानक चलना शुरू किया हम पीछे की ओर गिरे। तो ऐसे ऐसे जो बेसिक कंसेप्ट आते हैं हमें वो भी सीखना है। तो हम इनर्शिया और न्यूटन के जो लॉज ऑफ मोशन है उनकी चर्चा करेंगे। उसके बाद अगला चैप्टर रहेगा आपके पास complete detail about gravitation. Gravitation गुरुत्वाकर्षण, उसके बारे में पूरी चर्चा रहेगी आपसे। गुरुत्वाकर्षण की पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, क्या होता है कैसे होता है वो सारी जानकारी। उसके बाद सर, उसके बाद मोशन में आपके पास जैसे सर्कुलर मोशन, वृत्तीय गति, सर्कुलर मोशन से कई बार क्वेश्चन बन जाता है, या फिर आपका प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रक्षेप्य गति, जैसे चलती हुई प्लेन से किसी व्यक्ति को गिरा दिया जाए तो बताइए उसका रास्ता कैसा होगा, तो वो उस तरीके के जो क्वेश्चन रहेंगे आपके पास वो आप प्रोजेक्टाइल मोशन में पढ़ोगे। यानी कि यहां आपका अगला पार्ट क्या है, वृत्तीय गति, वृत्तीय गति, और साथ में आपके पास रहेगा प्रक्षेप्य गति, प्रक्षेप्य गति ये आपके पास रहेगा, प्रक्षेप्य गति। उसके बाद सर अगला पार्ट आपको क्या दिया गया है, अगला पार्ट है आपके पास प्रेशर यानी कि दाब, और यही से हम रिलेट करके चलेंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब आपके पास, क्योंकि कई बार पूछा जाता है कि बैरोमीटर की रीडिंग में अगर अचानक गिरावट आ जाए ये किसका संकेत है, अचानक से वृद्धि हो जाए ये किसका संकेत है। तो ऐसे ऐसे जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके आएंगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। उसके बाद है आपके पास यूनिट ऑफ मेजरमेंट, यानी कि आपका जो टॉपिक बनेगा यूनिट एंड डायमेंशन वाला, वो टॉपिक आपको यहां करवाया जाएगा। मात्रक और विमा वाला जो टॉपिक होगा वो यहां करवाया जाएगा।
मात्रक व विमा का टॉपिक आपको यहां करवाया जाएगा। और इसी तरीके से अगला रहेगा आपके पास wave and sound, wave and sound, तरंग व ध्वनि, तरंग व ध्वनि, ये आपका अगला पार्ट रहेगा। तो इस तरीके से आपका एक सिस्टमेटिक वे से कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। और इस सिलेबस में आपको लगभग लगभग 45 से 45 क्लासेस से 50 क्लासेस आपको दी जाएंगी। 45 क्लासेस से 50 क्लासेस आपको दी जाएंगी। ये क्लास, हर क्लास का अपने आप में एक इंपॉर्टेंस है। साथ में कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, वो आप खुद से भी सोल्व करेंगे और जो आपका डाउट रहेगा वो डाउट आपका सोल्व करवाया जाएगा। ठीक है, वो डाउट आपका सोल्व करवाया जाएगा। और इसी तरीके से पहले एक बार फिजिक्स कंप्लीट कर ले हम, बाद में फिर हम चर्चा करेंगे केमिस्ट्री की। तो आज आगाज हो चुका है, आज से आपकी फिजिक्स की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है। तो जल्दी से जल्दी आप अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर ले कि अब रोजाना आपकी एक से दो क्लास आपके लिए अवेलेबल होती रहेंगी। तो जल्दी से जल्दी अपने आप को तैयार करें। और हाँ, एक चीज ध्यान रखना, जो भी क्लास यहाँ पे बोर्ड पे दी जा रही है आपको, सेम आप नोट्स अपनी नोटबुक में बनाएं, फिर चाहे किसी भी एग्जाम को आप टैकल करें, फिजिक्स में समस्या नहीं आएगी। तो इन सब इंफॉर्मेशन के साथ मैं आज एक नए दौर के आगाज करता हूं। जय हिंद, जय Bharat. Good morning dear friends, कैसे हैं आप सभी? तो उम्मीद करता हूं आप सब खुश होंगे और आपकी सुबह को और ज्यादा खुशहाल बनाने के लिए मैं सोनू कुमार आप सबके सामने हाजिर हूं आपके एक नए सेशन के साथ और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर के साथ, that is heat and thermodynamics. दोस्तों, यहां से आपका सिलेबस स्टार्ट होता है और सिलेबस में मैं आपको बता दूं, बिल्कुल हम बेसिक से लेके चलेंगे और उस लेवल तक लेके जाएंगे कि एग्जाम में चाहे कितना भी बड़ा न्यूमेरिकल आए, आप विदाउट यूजिंग पेन उस न्यूमेरिकल को सोल्व कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, फटाफट से जुड़िए हमारे साथ। और हाँ, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप तुरंत अपना डाउट भेज सकते हैं, आपका जवाब फटाफट से आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, हीट की। हीट की बात करते हैं कि उष्मा क्या होता है, व्हाट इज हीट, उष्मा क्या होगा। तो देखिए, जनरली ये माना जाता है कि किसी वस्तु को गर्म करने के लिए या ठंडा करने के लिए हमें उष्मा की जरूरत होती है। लेकिन अगर एग्जाम में इसकी परिभाषा से क्वेश्चन आता है, डेफिनेशन से क्वेश्चन आता है, तो इसकी सही डेफिनेशन क्या सिलेक्ट करना है आपको।
ए मोड, या मोड की बजाय वो यूज कर सकता है word method, method of transfer of, method of transfer of energy. यानी कि ये कह रहा है कि उष्मा क्या है, उष्मा ऊर्जा स्थानांतरण का एक तरीका है, ऊर्जा स्थानांतरण का तरीका है, स्थानांतरण का तरीका है या जरिया आप कह सकते हैं, तरीका है। और दूसरी बात आपको यह ध्यान रखनी है, यहां से इंपॉर्टेंट पार्ट है, heat transfer from, heat transfer from, heat कहां से कहां प्रवाहित होती है, हीट ट्रांसफर फ्रॉम किससे, high temperature to, heat transfer from high temperature to low temperature, high temperature से लो टेम्परेचर की तरफ हीट ट्रांसफर होती है। और कब तक ये एनर्जी ट्रांसफर होगी, अप टू, अप टू कब तक ये थर्मल इक्विलिब्रियम, ऊष्मीय साम्य अवस्था तक, थर्मल इक्विलिब्रियम, थर्मल इक्विलिब्रियम, ऊष्मीय साम्य अवस्था तक। सर ये ऊष्मीय साम्य अवस्था का क्या मतलब है? ऊष्मीय साम्य अवस्था का मतलब है कि टेम्परेचर का, टेम्परेचर का बराबर होना। जैसे, जैसे मान लीजिए कि एक वस्तु है आपके पास ए और ये दूसरी वस्तु है आपके पास बी। एक वस्तु है ए और दूसरी वस्तु है आपके पास बी। अब ए से हीट बी की तरफ जा रहा है, कब तक जाएगा? जब तक टेम्परेचर ऑफ ए और टेम्परेचर ऑफ बी बराबर नहीं हो जाता, और इसी को बोलते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। थर्मल इक्विलिब्रियम, ऊष्मीय साम्यावस्था। तो हीट की डेफिनेशन आपको क्लियर हो गई होगी। क्या है डेफिनेशन? हीट एनर्जी ट्रांसफर करने का वो तरीका है जिसमें हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ एनर्जी का ट्रांसफर होता है, और ये ट्रांसफर तब तक होगा जब तक जहां एनर्जी सप्लाई की जा रही है और जहां से एनर्जी सप्लाई की जा रही है दोनों का टेम्परेचर बराबर ना हो जाए, तब तक ऐसा चलेगा। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब ये हीट एक तरीके से क्या है सर? एक तरीके से एनर्जी या एनर्जी ट्रांसफर है, ये ऊर्जा ही है। और अगर ये ऊर्जा है तो इसे मापने के लिए हमें कोई ना कोई यूनिट चाहिएगा। भाई इसके कोई ना कोई तो मात्रक होंगे, अरे हाँ या ना? यस सर, डेफिनेटली होंगे। तो इसके मात्रक की अगर बात की जाए तो सबसे पहले है आपके पास एसआई यूनिट। एसआई यूनिट, एसआई मात्रक आपके पास क्या होगा? तो एसआई मात्रक एनर्जी का क्या होता है? जूल।
जूल, ठीक है सर। इसका सीजीएस मात्रक क्या होगा, सीजीएस यूनिट क्या होगा? सीजीएस यूनिट सर एसआई का मतलब होता है international system of units. CGS का मतलब होता है कि आप लेंथ के लिए सेंटीमीटर, मास के लिए ग्राम और टाइम के लिए सेकंड का इस्तेमाल कर रहे हैं। सीजीएस यूनिट होता है अर्ग, अर्ग, ठीक है। क्या सर इसके अलावा भी यूनिट होंगी? डेफिनेटली होंगी। तो सर वो कौन सी यूनिट होंगी जो इनके अलावा है? तो चलिए उनके बारे में जान लेते हैं, उनके बारे में जानते हैं। अदर यूनिट कौन कौन सी होगी? आपका हो गया है कौन सा, एसआई, सीजीएस, और इनके बीच अगर रिलेशन जानना है तो ये होगा एक जूल, एक जूल आपका दस की पावर सात अर्ग के बराबर, दस की पावर सात अर्ग के बराबर होगा। तो होप यहां तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा भी अगर आप जानना चाहते हैं तो ये क्या रहेगा आपके पास, प्रैक्टिकल यूनिट। आपके पास प्रैक्टिकल यूनिट क्या होगा? तो प्रैक्टिकल यूनिट होगा आपके पास कैलोरी। दैनिक जीवन में उपयोग में लाई गई ऊर्जा का मात्रक, तो आपका आंसर होगा कैलोरी। और आप जानते हैं कि एक कैलोरी बराबर होता है कितना, चार पॉइंट एक आठ छह जूल। और कई जगह बुक में आपको ये मिल जाएगा अप्रोक्सीमेट इक्वल टू 4.2 जूल, इसके बराबर। या आप ये भी कह सकते हैं कि एक जूल बराबर हो जाएगा 0.24 कैलोरी के। तो ये आपस में रिलेशन भी आपसे पूछ सकता है। क्या सर इसके अलावा भी कोई यूनिट होगी? डेफिनेटली होगी सर, वो कौन सी? तो चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। इसके अलावा और कौन सी यूनिट हो सकती है? तो ब्रिटेन सिस्टम के अकॉर्डिंग अगर आप जाते हो, एफपीएस यूनिट, ये ब्रिटेन का इंजीनियरिंग सिस्टम है, जहां लंबाई को किसमें मापा जाता है, फुट में, वजन को किसमें मापा जाता है, पाउंड में, और टाइम को किसमें मापा जाता है, सेकंड। सेकंड आपका हर जगह सेकंड रहेगा, एसआई में, एमकेएस में, सीजीएस में, एफपीएफ में, सॉरी एफपीएस में, इन सब में आपका क्या रहेगा, सेकंड रहेगा। तो यहां क्या यूनिट होता है, यहां यूनिट होगा आपका British thermal, British thermal unit, और इन शॉर्ट इसे लिखा जाता है बीटीयू, ब्रिटिश, ब्रिटिश उष्मीय ब्रिटिश ऊष्मीय मात्रक आपके पास BTU, ब्रिटिश थर्मल यूनिट। और एक चीज और मैं आपको बता दूं यहां से कि एक ब्रिटिश थर्मल यूनिट बराबर होता है 1055 जूल, या आप लिख सकते हैं इसे दो सौ बावन कैलोरी, दो सौ बावन कैलोरी ये आप लिख सकते हो। देखिए जनरली क्या होता है कि यही यूनिट आपकी नोटबुक सॉरी आपके बुकलेट में दी होती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि एग्जामिनर की थिंकिंग हमारी थिंकिंग से भी आगे की होती है, तो अब हमें सोचना पड़ेगा एग्जामिनर की तरह, और एग्जामिनर इसमें से और क्या निकाल सकता है, वो निकालेगा एक और यूनिट थर्म। जहां पे भी आपको थर्म वर्ड मिलता है इसका मतलब ये उष्मा से संबंधित है, और आपका वन थर्म, वन थर्म बराबर होता है किसके, दस की पावर पांच ब्रिटिश थर्मल यूनिट। तो आपसे अगर ये पूछ ले कि कौन सी यूनिट सबसे बड़ी है तो थर्म है आपके पास, या बाकी का भी रिलेशन आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, थर्म के बाद आपका ब्रिटिश थर्मल, ब्रिटिश थर्मल के बाद कैलोरी, फिर आपका जूल, सबसे छोटी क्या हो गई अर्ग। तो इस तरीके से इनका सीक्वेंस भी आपसे पूछ सकता है। तो ये तो हुआ कि हीट क्या होती है, लेकिन लेकिन क्या सर कि फंक्शन ऑफ हीट क्या होगा, फंक्शन ऑफ हीट क्या होगा, उष्मा के कार्य क्या होते हैं, उष्मा के कार्य क्या होते हैं। तो इसमें आपके पास दो कंडीशन आ सकती है। फंक्शन ऑफ हीट में आपके पास दो कंडीशन आ सकती है, उष्मा के दो कार्य आपको दिखाई दे सकते हैं। सर कौन से दो कार्य? देखिए पहला है आपके पास फंक्शन ऑफ हीट में पहला पार्ट है आपके पास यहां से टेम्परेचर चेंज, टेम्परेचर चेंज, या तो उष्मा से क्या हो सकता है, ताप परिवर्तन हो सकता है, टेम्परेचर चेंज हो सकता है, ताप परिवर्तन हो सकता है, टेम्परेचर चेंज, या फिर क्या हो सकता है, स्टेट चेंज, स्टेट चेंज, अवस्था परिवर्तन, अवस्था परिवर्तन। सर अवस्था परिवर्तन कैसे, तो इसके बारे में एक बार हम जान लेते हैं, बिल्कुल बेसिक से हम जानेंगे अवस्था परिवर्तन से कैसे, वो देखिए यहां से स्टेट चेंज से आपके पास कैसे क्वेश्चन बनेगा, स्टेट चेंज से आपके पास कैसे क्वेश्चन बनेगा, एक सेकेंड यही कॉपी हो गई।
चलिए एक बार स्टेट चेंज का मैं आपको बता देता हूं यहां से पहले। स्टेट चेंज या आप कह सकते हो phase change, phase change, state change या कह सकते हो आप फेज चेंज, इसको बोलते हैं अवस्था परिवर्तन। सर ये कैसे कैसे होती है उसके बारे में भी हम जान लेते हैं, अवस्था परिवर्तन के बारे में भी जान लेते हैं। एक तरफ आपने रखा है सॉलिड, एक तरफ आपने रखा है लिक्विड, वहीं एक तरफ आपने रखा है गैस, इस तरीके से। वैसे आप जब केमिस्ट्री में ये टॉपिक पढ़ोगे तो आपके जो स्टेट होंगे solid, liquid, gas, plasma, Bose Einstein condensation और फर्मी आयनिक कंडेंसेशन, पांच के बजाय छह के बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यहां के लिए आप बेसिक पढ़ें। अगर आप बात करें सॉलिड से लिक्विड में चेंज होने की, तो इसे बोलते हैं क्या? मेल्टिंग, पिघलना। और मेल्टिंग के लिए आजकल एक वर्ड और यूज कर रहे हैं, फ्यूजन। सर फ्यूजन तो हमने देखा था नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, यानी सन के अंदर न्यूक्लियर रिएक्शंस उस टाइप से, वो अलग है। यहां पे आप फ्यूजन को क्या मान के चलेंगे? मेल्टिंग। हिंदी में क्या हो जाएगा? पिघलना। और अगर लिक्विड से सॉलिड बन रहा है तो इसको बोलेंगे हम फ्रीजिंग, इसको बोलेंगे फ्रीजिंग। अगर लिक्विड से गैस बन रहा है तो इसको बोलेंगे उबलना, बॉइलिंग, उबलना, या फिर वेपराइजेशन, वाष्पीकरण, वेपराइजेशन, वाष्पीकरण आप इसे नाम देंगे। लेकिन अगर आपका गैस को ठंडा करके यानी भाप को ठंडा करके वापिस पानी में बदला गया है, इसको बोलते हैं क्या हम? कंडेंसेशन। इसको क्या बोलते हैं हम? कंडेंसेशन। हिंदी में हो जाएगा आपके पास संघनन, हिंदी में हो जाएगा आपके पास संघनन। ठीक है, अब यहां से देखें हम सॉलिड से गैस की अगर बात करूं मैं तो ये रहेगा आपके पास सब्लिमेशन, सब्लिमेशन यानी कि आपका डायरेक्ट सॉलिड से गैस में बदलना और गैस से वापस सॉलिड में बदलना, तो इसके लिए आपका वर्ड हो जाएगा डी सब्लिमेशन। हिंदी में सेम रहेगा, ये ध्यान रखना, डी सब्लिमेशन, या आप इसी को दूसरा नाम भी दे सकते हो डिपोजिशन, डिपोजिशन, ये वर्ड हो सकता है। तो ये आपने देखा कि अलग अलग प्रोसेस के लिए अलग अलग नाम दिया गया है, लेकिन हम अगर इसी टॉपिक को, इसी टर्म को और आसान भाषा में समझना चाहें तो क्या होगा उसके बारे में जानिए, उसके बारे में जानिए। यहां से स्टेट चेंज में आप जनरली दो पार्ट लेके चले, वैसे तीन की पॉसिबिलिटी, लेकिन आप दो लेके चले। पहला यहां पे आपके पास क्या है, सॉलिड यानी ठोस, और इधर क्या है आपके पास, लिक्विड, द्रव। आपने क्या किया सर, आपने ये किया कि अगर इसको हीट दिया तो सॉलिड किसमें बदल गया, लिक्विड में, और अगर आपने इसमें से हीट निकाल लिया तो लिक्विड किसमें बदल गया, सॉलिड में। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखना कि जब तक स्टेट चेंज हो रहा है तब तक टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं होगा, और जब तक टेम्परेचर चेंज हो रहा है तब तक स्टेट में कोई चेंज नहीं होगा। ये चीज आप याद रख के चलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अगर मैं बात करूं, यहां से आपके पास हो जाएगा क्या, यहां से आपके पास लिक्विड और इधर आपके पास गैस। अगर हीट दोगे तो ये गैस में, और अगर हीट निकाल लोगे तो किसमें, लिक्विड में। तो इस वाली टर्म को क्या नाम दिया जाता है, इसे नाम दिया जाता है latent heat, latent heat of fusion, गलन की गुप्त उष्मा, गलन की गुप्त उष्मा, गुप्त उष्मा, ठीक है। और इस वाले पार्ट को क्या नाम दिया जाता है, इस वाले पार्ट को क्या नाम दिया जाता है आपका latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation, vaporisation, वाष्पीकरण की गुप्त उष्मा, वाष्पीकरण की गुप्त उष्मा, वाष्पीकरण की गुप्त उष्मा, ये चीज आपके पास, ठीक है। तो स्टेट चेंज के लिए जो हीट आपको चाहिए, स्टेट चेंज के लिए जो हीट आपको चाहिए उसे नाम दिया जाता है लेटेंट हीट, गुप्त उष्मा, लेटेंट हीट, या इसी को दूसरा नाम दिया जाता है हिडन हीट, इसी को दूसरा नाम दिया जाता है हिडन हीट। हिंदी में इसे कहा जाता है गुप्त उष्मा, हिंदी में इसे कहा जाता है गुप्त उष्मा। यहां अगर बात की जाए टेम्परेचर चेंज की, तो टेम्परेचर चेंज के लिए आपको जो हीट चाहिए उसे नाम दिया जाता है स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा उसे नाम दिया जाता है, विशिष्ट ऊष्मा उसे नाम दिया जाता है। तो होप यहां से आप समझ गए होंगे कि या तो हीट से स्टेट चेंज होगा या टेम्परेचर चेंज। स्टेट चेंज हुआ तो स्पेसिफिक हीट और टेम्परेचर चेंज हुआ तो आपका लेटेंट हीट या हिडन हीट यानी गुप्त ऊष्मा। तो ये दो पार्ट आपके सामने आए हैं, आपका टेम्परेचर चेंज वाला स्पेसिफिक हीट और स्टेट चेंज वाला लेटेंट हीट। चलिए अब इनको डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करते हैं, डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है आपके पास थर्मल कैपेसिटी, ऊष्मीय धारिता। थर्मल कैपेसिटी, ऊष्मीय धारिता। एक बार इसकी डेफिनेशन को ढंग से समझ लेना, क्योंकि इससे आगे जो पार्ट आएगा वो इसी पे बेस्ड होगा, इससे आगे जो पार्ट आएगा वो इसी पे बेस्ड होगा। देखिए क्या कह रहा है, the amount of heat, the amount of heat required to, the amount of heat required to change the temperature of a substance, change the temperature of a substance, of a substance, किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर चेंज करे up to one degree Celsius, up to one degree Celsius. Sorry, यहां ध्यान दीजिए, इसे लिखा जाता है Q is equal to आपका Q is equal to C delta T। तो C यहां पे क्या आपका हो जाएगा, thermal capacity, thermal capacity. Sir Hindi भी बताई तो चलिए हिंदी भी देख लीजिए। इसका हिंदी क्या है, किसी वस्तु का तापमान, किसी वस्तु का तापमान, किसी वस्तु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस तक परिवर्तित करने के लिए, एक डिग्री सेल्सियस तक परिवर्तित करने के लिए, करने के लिए दी गई ऊष्मा वो कहलाएगी ऊष्माधारिता, ऊष्माधारिता, थर्मल कैपेसिटी। तो यहां से C को एक तरफ ले आए तो क्या हो जाएगा, Q by delta T, ठीक है सर। अब यहां से अगर आप ध्यान दें, इसका यूनिट क्या बन जाएगा, इसका मात्रक क्या बन जाएगा आपके पास, मात्रक बन जाएगा जूल पर केल्विन। और इसका अगर डायमेंशन की बात करूं मैं, विमा क्या बन जाएगा, इसका डायमेंशन क्या बनेगा, तो डायमेंशनल फॉर्मूला आपका हो जाएगा, जूल के लिए रहता है आपका M L two T minus two, और केल्विन नीचे है ऊपर आएगा तो केल्विन इनवर्स, ये आपके पास बन जाएगा। तो ये था आपका थर्मल कैपेसिटी। थर्मल कैपेसिटी ये था आपका थर्मल कैपेसिटी। चलिए, हो सकता है आपका बीच में बीच में आपके सामने विजिबल ना हो, एक बार मैं फिर से बता देता हूं आपको। थर्मल कैपेसिटी क्या होता है। थर्मल कैपेसिटी किसी वस्तु को दी जाने वाली उष्मा होती है जिससे उसका तापमान एक डिग्री सेल्सियस तक चेंज हो जाए। किसी वस्तु को दी गई उष्मा जिससे उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस तक चेंज हो जाए। फॉर्मूला है Q is equal to C delta T। Formula है आपके पास Q is equal to C delta T। C क्या है यहाँ पे, थर्मल कैपेसिटी है। अब C किसके बराबर है, Q बाई डेल्टा T, और Q का यूनिट क्या होगा, जूल पर केल्विन, और डायमेंशन क्या होगा, M L two T minus two K minus one, क्योंकि एनर्जी का डायमेंशन होता है M L two T minus two. नीचे है टेम्परेचर केल्विन, तो ये नीचे से ऊपर आएगा केल्विन इनवर्स। तो किसी वस्तु को दी गई उष्मा की मात्रा जिससे उसका तापमान एक डिग्री सेल्सियस तक चेंज हो जाए, उसे बोलते हैं उसकी उष्मा धारिता। चलिए चीजों को और आगे बढ़ाते हैं। अब यहां से आपको देखना है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, और हीट के बजाय आप थर्मल भी वर्ड यूज कर सकते हो। विशिष्ट विशिष्ट उष्मा, विशिष्ट उष्मा धारिता, विशिष्ट उष्मा धारिता, या इसी को आप क्या लिख सकते थे, इसी को आप लिख सकते हो स्पेसिफिक हीट। हाँ सर, स्पेसिफिक हीट तो हमने अभी थोड़ा सा आइडिया लिया था। विशिष्ट उष्मा।
विशिष्ट ऊष्मा। सर दोनों में क्या डिफरेंस है, एक बार उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया हमें दे दीजिए। माय डियर फ्रेंड्स, इनके बीच डिफरेंस ये है कि अगर किसी एक यूनिट की बात की जाए, जैसे मास एक किलोग्राम, लेंथ एक मीटर, एरिया एक मीटर स्क्वायर, या फिर आपका जैसे टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस या एक केल्विन, जब भी ऐसे बात करते एक यूनिट की बात करते हैं तो क्या वर्ड यूज किया जाता है, स्पेसिफिक। तो जो हीट कैपेसिटी थी वो अगर आप वन केजी के लिए यूज करोगे तो उसी को क्या नाम दे देंगे, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो देखिए इसकी स्टेटमेंट क्या होगी, the amount of heat, the amount of heat, उष्मा की मात्रा required to change the, to change the temperature of, to change the temperature of 1 kg substance, change the temperature of 1 kg substance up to कितना, 1 डिग्री सेल्सियस और 1 केल्विन। अब यहां कैसे लिखोगे, Q is equal to M C delta T, और M कितना 1 kg, T कितना 1, तो Q किसके बराबर हो जाएगा, C के। तो अगर ऐसे लिखा गया है तो यहां किसको रिप्रेजेंट करा C, ये रिप्रेजेंट करा है स्पेसिफिक हीट को, विशिष्ट ऊष्मा को रिप्रेजेंट कर रहा है। सर इसकी स्टेटमेंट हिंदी में कैसे लिखेंगे, तो देखिए एक किलोग्राम वस्तु का तापमान, एक किलोग्राम वस्तु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस या एक केल्विन तक परिवर्तित करने के लिए, चेंज करने के लिए, परिवर्तित करने के लिए, परिवर्तित करने के लिए ऊष्मा की मात्रा, ऊष्मा की मात्रा, ये चीज आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो बड़े आसानी से आप ये निकाल सकते हैं। अब यहां से आपको देखना है स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा, स्पेसिफिक हीट, तो ये हो जाएगा आपका Q is, is equal to M C delta T. तो C की वैल्यू क्या हो जाएगी, this implies C is equal to Q by M delta T, ये वाला पार्ट। चलिए इसी पे आगे चर्चा करते हैं। तो आपको इसकी डेफिनेशन समझ आ गई होगी कि एक किलोग्राम वस्तु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस या एक केल्विन तक चेंज करने के लिए प्रयोग में लाई गई ऊष्मा की मात्रा आपकी विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। होप ये वाला पार्ट आपको क्लियर होगा। अगले चलते हैं।
अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? अभी हम बात कर रहे हैं स्पेसिफिक हीट की। अभी हम बात करें किसकी? स्पेसिफिक हीट की। तो विशिष्ट ऊष्मा की हम बात कर रहे हैं। ये क्या होगा आपके पास? स्पेसिफिक हीट क्या होगा आपके पास? विशिष्ट ऊष्मा क्या होगा आपके पास? विशिष्ट ऊष्मा क्या होगा आपके पास? देखिए C is equal to Q by M delta T, ठीक है सर। यहां से अगर आप यूनिट निकालते हो इसका, तो यूनिट क्या हो जाएगा आपके पास? जूल पर के किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस, या फिर आप लिख सकते हो जूल पर केजी, सारे अगर एसआई में यूज करने हैं पर केल्विन, ये आप यूज कर सकते हो। ठीक है सर, कोई इश्यू नहीं है। डायमेंशन की अगर मैं बात करता हूं, विमा की अगर मैं बात करता हूं, तो विमा कैसे निकालोगे? देखिए ध्यान से। जूल का यानी कि एनर्जी का डायमेंशन होता है M L two T minus two, ठीक है, पर केजी यानी कि एम इनवर्स, और पर केल्विन इनवर्स, तो ये वाला, ये पर केल्विन, तो ये केल्विन इनवर्स आपके पास। तो एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बन जाएगा dimension? L two T minus two K minus one, ये आपका डायमेंशन बन जाएगा। तो स्पेसिफिक हीट, ये यूनिट, ये डायमेंशन आपको क्लियर होगा, ठीक है। अब इसके बाद स्पेसिफिक हीट की जो वैल्यू होगी, तो यहां से देखिए स्पेसिफिक हीट मैक्सिमम फॉर सबसे ज्यादा किसके लिए होगी सर? ये मैक्सिमम होगी, अधिकतम होगी किसके लिए? वाटर के लिए, जल के लिए। और सर होगी कितनी? तो ये होगी आपके पास 1000 कैलोरी पर केजी पर डिग्री सेल्सियस ही जनरली यूज करता है, लेकिन चेंज की जब बात हो, डेल्टा टी की जब बात हो, तो चाहे सेल्सियस लिखो चाहे केल्विन लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर फॉर्मूले में डेल्टा टी है तो सेल्सियस या केल्विन का कोई फर्क नहीं है, ये ध्यान रखिए। तो ये हो जाएगा आपके पास पर केल्विन या पर डिग्री सेल्सियस आप लिख सकते हो, जनरली ये डिग्री सेल्सियस से आता है। और इसी को जब जूल में बदलोगे तो क्या हो जाएगा आपके पास? अप्रोक्सीमेट बयालीस सौ जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ये आपके पास हो जाएगा। सर क्या ये हर एक ऑब्जेक्ट के लिए एक जैसा रहता है? आंसर होगा नो। कैसे sir? Specific heat of ice is equal to specific heat of water divided by two, ये आपके पास।
तो ये अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग इसकी वैल्यू रहती है, अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग इसकी वैल्यू रहती है। हाँ, यहां से एक क्वेश्चन और आप ऐड कर सकते हो, रेयरली वो क्वेश्चन पूछा जाता है लेकिन ऐड कर लीजिए। Among all liquid metals, among all liquid metals, liquid metals, liquid sodium have, liquid sodium have, liquid sodium have maximum specific heat, maximum specific heat, maximum specific heat. ये चीज आपको याद रखनी, ये चीज आपको याद रखनी, ये वाला पॉइंट। तो होप ये चीज आपको क्लियर होगी, ये चीज आपको क्लियर होगी। हिंदी में ये क्या लिखा जाएगा? सभी द्रवित धातुओं में, सभी द्रवित धातुओं में, धातुओं में द्रवित सोडियम के लिए, द्रवित सोडियम के लिए विशिष्ट ऊष्मा का मान अधिकतम हो, के लिए विशिष्ट ऊष्मा अधिकतम होगी, विशिष्ट ऊष्मा अधिकतम होगी, अधिकतम होगी या अधिकतम है, ये आप लिख सकते हैं। तो ये हम स्पेसिफिक हीट के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन सवाल आता है कि सर हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या सिर्फ एग्जाम के लिए? नहीं, इसकी कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन भी होंगी, तो चलिए उनके बारे में जान लेते हैं। इसकी क्या प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है। देखिए, एप्लीकेशंस ऑफ, यानी कि जो आपने पढ़ा है उसी का क्या उपयोग है। एप्लीकेशंस ऑफ स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा के उपयोग, विशिष्ट ऊष्मा के उपयोग, ये क्या होगा आपके पास? विशिष्ट ऊष्मा का उपयोग, स्पेसिफिक हीट का आपके पास एप्लीकेशन ऑफ स्पेसिफिक हीट, समझिए इस चीज को, एप्लीकेशन ऑफ स्पेसिफिक हीट। सबसे पहला आपसे कहा गया है कि water and liquid sodium, water and liquid sodium, जिनकी चर्चा अभी जस्ट पीछे हम करके आए हैं, are used as, are used as coolant, used as coolant in nuclear reactor, coolant in nuclear reactor, न्यूक्लियर रिएक्टर। सर इसका मतलब, इसका मतलब है कि जल, जो कि साधारण जल आपका एच टू ओ, वह द्रवित सोडियम का उपयोग, द्रवित सोडियम का उपयोग, द्रवित सोडियम का उपयोग, द्रवित सोडियम का उपयोग किसमें? नाभिकीय संयंत्र में शीतलक के रूप में होता है। नाभिकीय संयंत्र में शीतलक के रूप में होता है, शीतलक के रूप में होता है, शीतलक के रूप में होता है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी। सर ऐसा क्यों है और कूलेंट का काम क्या है? आप जानते हैं जहां नाभिकीय अभिक्रिया होगी वहां तापमान हजारों से लाखों डिग्री सेल्सियस तक रहता है, और इतना ज्यादा तापमान अगर वो बहुत जल्दी से घट रहा है या बहुत जल्दी से बढ़ रहा है, दोनों नुकसानदायक हो सकते हैं। तो तापमान को ना जल्दी से घटने दे ना जल्दी से बढ़ने दे, तो ऐसी चीज का इस्तेमाल करो जिसके लिए स्पेसिफिक हीट की वैल्यू ज्यादा हो। क्योंकि यहां देखिए Q is equal to M C delta T, Q को एक समान रखो, M को एक समान, तो जिसके लिए C की वैल्यू ज्यादा होगी उसके लिए डेल्टा T की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम। जिसके लिए स्पेसिफिक हीट की वैल्यू ज्यादा होगी उसके लिए चेंज इन टेम्परेचर की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम। तो यही वजह है कि जहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर चेंज होगा और जिससे हमें समस्या होगी, तो हम ऐसी वस्तुओं का इस्तेमाल करेंगे जिसकी स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा का मान ज्यादा हो। सर कुछ एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल भी आएंगे, थोड़ा पेशेंस यहां से देखिए। दूसरा आपसे कहा गया है कि temperature of day minus temperature of night, दोनों का जो डिफरेंस होगा आपके पास, डे और नाइट के टेम्परेचर का जो डिफरेंस होगा, ये जो डेल्टा टी होगा आपके पास, ये आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा कहां होगा, मैक्सिमम होगा आपका डेजर्ट के अंदर, और सबसे कम कहां होगा, मिनिमम कहां होगा, सी एरिया के अंदर, समुद्री इलाकों के अंदर। सर ऐसा क्यों है कि सबसे ज्यादा जो परिवर्तन हो वो रेगिस्तान में होता है, दिन और रात के तापमान का परिवर्तन रेगिस्तान में, और सबसे कम जो परिवर्तन होता है वो समुद्री इलाकों में होता है। इसके पीछे वजह क्या है? समुद्री इलाकों में होता है।
सर इसके पीछे वजह यह है कि अगर रेगिस्तान की बात की जाए तो रेगिस्तान में है मिट्टी, और मिट्टी के लिए विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या है? कम, तो चेंज इन टेम्परेचर क्या हो जाएगा? ज्यादा। सी एरिया में है पानी, जहां विशिष्ट ऊष्मा सबसे ज्यादा है तो यहां चेंज इन टेम्परेचर होगा सबसे कम। ये वजह है, ये वजह है आपका किसके पीछे? सर ये वजह होगी आपकी कि दिन और रात के तापमान का अंतर रेगिस्तान में सबसे ज्यादा और समुद्री इलाकों में सबसे कम होगा। होप यहां तक की चीजें आपको क्लियर होंगी। उम्मीद करता हूं यहां तक की चीजें आपको समझ आ गई होंगी। ठीक है, अब क्या करें कि इतना सा एक बार पढ़ के वीडियो को यही रोके और फिर एक बार सारा रिवाइज कर ले, जिससे कि कनेक्टिविटी बनी रहे आपकी। वीडियो को एक बार यहीं पे रोक के रिवाइज कर ले थोड़ा सा एक बार इसको। जब इसको आप रिवाइज कर लेंगे फिर आगे की चीजें आपके लिए आसान हो जाएंगी, आगे की चीजें आपके लिए आसान हो जाएंगी। सर यहां हमें एक चीज की कमी नजर आ रही है कि जो आपने एग्जाम्पल लिए हैं इनका हमारी डेली लाइफ से कोई लेना देना नहीं है। तो क्या आप ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हैं जो हमारी डेली लाइफ से रिलेटेड हो और हम समझ भी पाए? तो बिल्कुल होगा। देखिए थर्ड पार्ट आपका, irrigation is necessary, irrigation is necessary to save crop, to save crop on change in season, on change in season, on change in season. Clear है? ऑन चेंज इन सीजन। जैसे अगर हम बात करें यहां से, अगर हम यहां से समझे चीजों को, तो आप जानते हैं कि मार्च का महीना है, दिन के समय गर्मी है, रात के समय ठंड है। अब फसल खराब ना हो जाए इसके लिए, फसल खराब ना हो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सिंचाई। जहां पानी की मात्रा ज्यादा ना वहां जल्दी से गर्म, ना वहां जल्दी से ठंडा। इसके बाद एक और आप ले सकते हैं कि जब चोट लगती है तो आप वाटर बोतल का यूज करते हो, यूज ऑफ वाटर बोतल या मैं कहूं वाटर बैग।
फॉर सिकाई। प्रैक्टिकल है तो इसलिए मैं आपका अपनी लैंग्वेज में लिख देता हूं। जहां चोट लगती है वहां सिकाई के लिए जो बैग यूज किया जाता है उसमें गर्म पानी डाला जाता है। वजह सर, क्योंकि गर्म पानी को, ये पानी है, गर्म होने में भी सबसे ज्यादा समय और ठंडा होने में भी सबसे ज्यादा समय लेगा। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और ये सब किसके बेसिस आप बता पाए? ऑन द बेसिस ऑफ आपका, on the basis of specific heat. जिसके लिए स्पेसिफिक हीट की वैल्यू ज्यादा होगी उसके लिए टेम्परेचर चेंज कम होगा। बस ये आप ध्यान रखिए। अब यहां आप कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट बनाएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट बनाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके पास, question number first, if Celsius scale, यदि सेल्सियस पैमाना replaced by Celsius scale replaced by Fahrenheit scale, replaced by Fahrenheit scale, Celsius scale replaced by Fahrenheit scale, यदि सेल्सियस पैमाने को आप फ़ारेनहाइट पैमाने के साथ परिवर्तित कर दें, पैमाने के साथ परिवर्तित कर दें तो क्या होगा सर? तो क्या होगा आपका चेंज? फ़ारेनहाइट पैमाने के साथ परिवर्तित कर दे तो चेंज क्या होगा? Then value of, then value of specific heat, then value of specific heat, इसमें क्या चेंज आ जाएगा? Value of specific heat will, तो एक चीज यहां से आप समझो, आप जानते हैं जब टेम्परेचर चेंज की बात की जाएगी तो Celsius ratio, Kelvin ratio, Fahrenheit ratio rumour आपका five ratio five ratio nine ratio four रहता है। इसका मतलब कि अब यहां पे डेल्टा टी पहले कितना पांच था, लेकिन पांच को किससे रिप्लेस कर दिया गया है? नौ से। तो इसका मतलब अगर डेल्टा टी की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, डेल्टा टी की वैल्यू ज्यादा हो रही तो सी की वैल्यू क्या होगी? डिक्रीज होगी। तो specific heat will decrease, specific heat क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। ये चीज आपको याद रखना है। यदि हिंदी में यहां लिखेंगे, यदि सेल्सियस पैमाने को, यदि सेल्सियस पैमाने को पैमाने को फ़ारेनहाइट पैमाने के द्वारा विस्थापित कर दिया जाए या फ़ारेनहाइट से बदल दिया जाए, फ़ारेनहाइट पैमाने से बदल दिया जाए, पैमाने से बदल दिया जाए, बदल दिया जाए, तो इसका परिणाम क्या होगा? विशिष्ट ऊष्मा घट जाएगी, विशिष्ट ऊष्मा घट जाएगी, विशिष्ट ऊष्मा घट जाएगी। ये चीज आपको याद रखना। होप ये वाला पार्ट आपको क्लियर हो। एक तो एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है जो बार बार बनता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके पास, क्या स्पेसिफिक हीट सबके लिए एक जैसी होगी? आंसर होगा नो। स्पेसिफिक हीट अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग होगी, जो हम पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं, तो उस पर हम ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाता है, यहां से यहां से अगला पार्ट आपसे क्या पूछा जाता है कि इफ, यदि, इफ दी, या फिर हम डायरेक्ट भी इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं, sea bridge and land bridge, sea bridge and land bridge are formed, are formed due to, sea bridge and land bridge are formed due to, इसको बोलते हैं समुद्री पवनी व स्थलीय पवनी, समुद्री पवनी व स्थलीय पवनी बनने का कारण, बनने का कारण। तो एक बार इसके बारे में जान लें हम, उसके बाद डिटेल देखेंगे कि सी ब्रिज और लैंड ब्रिज होता क्या है। जैसे ये मान के चले कि समुंदर है और ये मान के चले कि आप सरफेस है, सतह है, एक तरफ सी है और एक तरफ सरफेस आपका, इस तरीके से एक तरफ सरफेस है। दिन का समय है, सन यहां पे होगा आपका, दिन का समय है, तो अब हीट आपकी यहां भी आएगी और हीट आपकी यहां भी जाएगी। लेकिन पहले गर्म कौन होता है? दिन के समय गर्मी के मौसम में आपने ऑब्जर्व किया होगा, पानी ज्यादा गर्म है या उसके नजदीक में पड़ा रेत ज्यादा गर्म है? सर सरफेस ज्यादा गर्म होगा। क्यों? क्योंकि सरफेस के लिए विशिष्ट ऊष्मा का मान कम है, तो डेल्टा टी की वैल्यू क्या हो जाएगी? ज्यादा। और इसके लिए विशिष्ट ऊष्मा की मात्रा ज्यादा है तो डेल्टा टी क्या हो जाएगा आपका? कम। तो यहां से आप देखोगे जहां पे जमीन गर्म है वहां से गर्म हवाएं ऊपर की ओर उठती है।
गर्म हवाएं ऊपर की ओर उठती है, ये वाली, ये हो गई आपकी हॉट एयर, हॉट एयर। और इन हॉट एयर की जगह लेने के लिए इधर से समुद्र से हवा चलती है। ये हो गई आपकी कोल्ड एयर, ठंडी हवा, कोल्ड एयर ठंडी हवा। तो ये जो हवाएं किधर समुद्र से सरफेस की ओर चलती है, इन्हें कहते हैं हम सी ब्रिज, इन्हें कहते हैं हम समुद्री पवने, सी ब्रिज कहलाती है, सी ब्रिज कहलाएंगी। और अगर रात के टाइम की बात की जाए, रात के टाइम की हम बात करें, ये देखिए यहां से, अब यहां सन के बजाय क्या हो जाएगा, मून, सन के बजाय क्या होगा, मून। देखिए अब यहां से, अब हमें पता है कि जो चीज जितनी जल्दी गर्म होगी उतनी जल्दी ठंडी भी होगी, क्योंकि स्पेसिफिक हीट का मतलब ये नहीं है कि गर्म होने में, वो गर्म और ठंडे दोनों में अपना रोल प्ले करेगी। तो यहां देखिए आप, दोनों में रोल प्ले करेगी। तो यहां देखिए आप क्या होगा आपके पास, अगर इस वाले पार्ट की बात करें और इधर इस वाले पार्ट की बात करें, अब गर्म हवाएं इधर से ऊपर उठेंगी, इधर से ऊपर उठेंगी, और ठंडी हवाएं किधर से चलेंगी, ये ये तो हो गई आपकी हॉट एयर जो पानी के ऊपर से सी के ऊपर उठेंगी, और जो ठंडी हवा चलेगी वो किधर से चलेगी, सरफेस, यानी कि इस बार हवा की डायरेक्शन सरफेस से सी की तरफ है। इसको बोलते हैं स्थलीय पवने, लैंड ब्रिज इसे नाम दिया जाता है। तो अब ये हम कैसे समझ पाए कि सर इसके लिए सी की वैल्यू थी ज्यादा तो चेंज इन टेम्परेचर हुआ कम, और इसके लिए सी की वैल्यू थी आपके पास कम तो चेंज इन टेम्परेचर हुआ ज्यादा। तो अगर कोई वस्तु जल्दी गर्म हो रही और जल्दी ठंडी हो रही, इसका मतलब विशिष्ट ऊष्मा की वैल्यू उसके लिए क्या है, कम है। तो होप विशिष्ट ऊष्मा तक आपको क्लियर हो गया होगा। इससे आगे वाले सेशन में हम डिस्कस करेंगे आपका लेटेंट हीट, गुप्त ऊष्मा से स्टार्ट करेंगे। तो इस सेशन को देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। उम्मीद करता हूं सब चीजें समझ आई होंगी। अगर कोई डाउट है तो अपना साथ साथ क्लियर कर ले, तभी आप अगले सेशन पे बढ़े। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।